दोस्तों कैसे हैं आप? स्वागत है मेरे YouTube channel Suno kahani horror में। मेरा नाम है Viren और आज मैं आपको जासूस रमन का एक छोटा सा मगर बेहद दिलचस्प किस्सा सुनाने वाला हूं। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि मेरे चैनल में आपकी पसंद की कई कहानियां हैं। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। बहुत पुरानी बात है, तब जासूस रमन पंद्रह सोलह साल का एक बालक था। हालांकि जासूसी का शौक उसे बचपन से ही था और इस वजह से वो कई बार मुसीबत में पड़ चुका था। एक बार जासूस रमन अपनी नानी के गांव गया हुआ था। उसकी नानी का घर एक पहाड़ी इलाके में था, इसलिए वहां सन्नाटा पसरा रहता था। आस पड़ोस में कोई था नहीं, सबके घर दूर दूर हुआ करते थे। रमन के घर के पीछे एक पहाड़ था, उसमें घना चीड़ का जंगल था। दिन के वक्त ही वो जंगल बड़ा डरावना लगता था और रात में तो पूछो मत। रमन की नानी उसे हमेशा डरावनी कहानियां सुनाया करती थी और रमन बड़े चाव से सुनता भी था, मगर उसे डर नहीं लगता था। रमन की नानी बताती थी कि उनके घर के पीछे जो पहाड़ी है उसके चीड़ के जंगल में एक बार एक औरत जलाने के लिए सूखी लकड़ियां लेने गई। तब उस औरत के साथ उसका छोटा बच्चा भी था। चीड़ के जंगल में एक आम का पेड़ था और उसमें पीले पीले रसीले आम लगे हुए थे, मगर वो पेड़ पहाड़ी के एकदम किनारे पर था। छोटे बच्चे ने जब वो आम देखे तो उसने अपनी माँ से आम खाने की जिद की। उसकी माँ को पेड़ों में चढ़ने की आदत थी क्योंकि वो अक्सर सूखी लकड़ियां तोड़ने पेड़ों में चढ़ा करती थी। बेटे ने आम खाने की जिद की तो वो औरत आम के उस पेड़ में चढ़ गई और उसने एक आम तोड़कर अपने बेटे के पास फेंका। बेटा आम खाने लगा और वो औरत पेड़ से नीचे उतरने लगी, मगर एक डाली पर पैर रखते ही डाली टूट गई और वो औरत पेड़ से नीचे गिर गई और उस पहाड़ी से लुढ़कते हुए बहुत नीचे एक सूखी छोटी नदी में जा गिरी और वो मर गई। वो बच्चा रोते हुए अपने घर वापस आया और उसने सबको अपनी माँ के बारे में बताया। सभी लोग दौड़कर उस जगह में गए जहां वो औरत गिरी थी, मगर किसी को उसकी लाश नहीं मिली। जिस जगह में वो गिरी थी वहां पर खून फैला हुआ था, मगर लाश का नामो निशान नहीं मिला। और तब से उस औरत का भूत पहाड़ी में घूमता है और उस पहाड़ी के नजदीक आने जाने वालों को पत्थर मारकर डराता है। लोग उस जंगल में जाने से डरते हैं।
अपनी नानी की इस कहानी को सुनकर रमन ने अपनी नानी से पूछा, नानी उस औरत की लाश कहाँ गई होगी? नानी बोली, लोग कहते हैं कि उन्होंने उसकी लाश को चलते हुए जंगल में वापस जाते देखा था। रमन बोला, क्यों? जंगल में क्यों? वो अपने घर क्यों नहीं चली गई? नानी बोली, अब ये तो वही जाने बेटा, वो जंगल में क्यों गई? चल अब सो जा, रात बहुत हो गई है। इतना बोलकर नानी ने खिड़की में जल रही बत्ती को फूंक मारकर बुझा दिया। रमन के जासूसी दिमाग में अब तरह तरह के सवाल आने लगे। आखिर कोई लाश चल कैसे सकती है? और अगर वो औरत जिंदा थी तो वो अपने घर क्यों नहीं चली गई? नहीं नहीं, उतनी ऊंची पहाड़ी से नीचे गिरने वाला जिंदा कैसे बचेगा? जरूर उसे कोई जंगली जानवर उठाकर ले गया होगा और खा गया होगा, इसलिए तो उस जगह में खून था मगर लाश नहीं थी। इसी उधेड़ बुन में रमन की आंख कब लग गई पता नहीं चला और अगली सुबह उसकी आंख खुली। उसने देखा उसके घर पर कोई नहीं था, सभी लोग खेत में काम करने जा चुके थे। रमन ने नाश्ता किया और आंगन में बैठकर घर के पीछे की पहाड़ी को और उसके जंगल को देखने लगा और काफी देर तक उसे निहारने के बाद एकाएक ही रमन के मन में ख्याल आया, क्यों ना उस जंगल में जाकर देखा जाए कि नानी की कहानी सच्ची थी या सिर्फ मन बहलाने और डराने के लिए मनगढ़ंत कहानी। रमन ने आंगन के कोने में धूप में सोते हुए अपने कुत्ते को देखा। रमन ने एक छोटा सा पत्थर उठाया और उस कुत्ते के पास फेंका। कुत्ते ने गर्दन उठाकर रमन की तरफ देखा। रमन बोला, कालू चल। इतना बोलते ही कालू उठकर रमन के पास आया और दोनों घर के पीछे की पहाड़ी की तरफ चल दिए। रास्ता आड़ा टेढ़ा उबड़ खाबड़ था, चढ़ाई बहुत थी। कभी रमन आगे चलता तो कालू पीछे, तो कभी कालू आगे चलता तो रमन पीछे पीछे। वो दोनों उस रास्ते में चलते गए और धीरे धीरे जंगल घना होता चला गया। जंगल के अंदर का वातावरण ही अलग था। पेड़ों से टकराती साए साए करती हवा और झिंगुरों की किरकिर में माहौल डरावना होता जा रहा था। कालू तो हांफता हुआ सिर झुकाए बस चलता जा रहा था, मगर रमन चलते चलते थक चुका था। रमन ने अपने कुत्ते से कहा, कालू आजा, थोड़ी देर बैठ जा यार, तू तो रुक ही नहीं रहा। कालू दुम हिलाता हुआ रमन के बगल में आया और बैठकर जीभ बाहर लटकाए सुस्ताने लगा। तभी रमन को अपने पीछे कुछ सरसराहट सुनाई दी। कालू ने भी वो आवाज सुनी। रमन और कालू ने पीछे देखा, मगर आस पास सिवाय पेड़ों के कुछ नहीं था।
रमन खड़ा उठा और फिर से चलने लगा। चलते चलते काफी देर हो गई थी। तभी कालू भौंकता हुआ किसी के पीछे भागा। रमन भी कालू के पीछे भागा। कालू, कालू रुक जा। तभी रमन ने देखा कालू एक खरगोश के पीछे भाग रहा था। भागते भागते खरगोश अपने बिल में घुस गया और कालू उस बिल में मुंह घुसाकर सूंघने लगा। कभी कालू उस बिल की तरफ देखकर भौंकता तो कभी वो अपने दोनों हाथों से उसे खोदने लगता। मगर रमन ने वहां पर कुछ और देखा। वहां पर एक आम का पेड़ था। चीड़ के उस जंगल में एक इकलौता आम का पेड़। रमन ने कालू को आवाज दी, काल छोड़ उसको, इधर आ। कालू भागता हुआ रमन के पास आया। रमन उस आम के पेड़ के पास गया। वो पेड़ दूसरी तरफ को झुका हुआ था और उसके दूसरी तरफ गहरी खाई थी, जहां से कोई गिरकर जिंदा नहीं बच सकता। रमन को अब अपनी नानी की कहानी पूरी सच्ची लगने लगी, मगर वो कहानी का अंत रमन को हजम नहीं हो रहा था कि लाश गायब हो गई और लोगों ने उस औरत को चलते हुए जंगल में जाते देखा। छोटा जासूस रमन अब उस जंगल के और अंदर जाकर देखना चाहता था कि अंदर क्या है। उसके साथ उसका कुत्ता कालू था, जिसकी वजह से उसे सुनसान जंगल में हिम्मत मिल रही थी। रमन जंगल के और भीतर पहुंचा तो देखा वहां एक पुराना ईसाइयों का कब्रिस्तान था। कब्रिस्तान में बड़ी बड़ी झाड़ियां उगी हुई थी, जिससे लग रहा था कि उस कब्रिस्तान में अब नई कब्रें नहीं खोदी जाती और उसके गांव में और आसपास के गांवों में कोई भी ईसाई समुदाय का परिवार नहीं है। इसका मतलब था कि वो कब्रिस्तान आज़ादी से पहले का था, अंग्रेजों के समय का। रमन उस कब्रिस्तान की तरफ बढ़ रहा था कि उसे किसी गाड़ी की आवाज सुनाई दी। रमन ने देखा कि कब्रिस्तान के पास एक मिलिट्री का पुराना ट्रक आकर रुका और उसमें से चार फौजी नीचे उतरे। उन्होंने ट्रक के अंदर से कुछ बक्से निकाले और कब्रिस्तान के अंदर ले गए। रमन को कुछ गड़बड़ लगी। उसने अपने कुत्ते को उसकी गर्दन से पकड़ा और एक पेड़ के पीछे जाकर छुप गया। उसने अपने कुत्ते से धीमे से कहा, काल एकदम शांत रहना, आवाज मत करना। उसका कुत्ता कालू मानो जैसे उसकी बात समझ गया हो। वो चुपचाप जमीन में घास में दुपक कर लेट गया। जासूस रमन पेड़ के पीछे से कब्रिस्तान में चल रही गतिविधि को बड़े गौर से देख रहा था। कब्रिस्तान के अंदर मिलिट्री की यूनिफॉर्म पहने चारों आदमियों ने एक कब्र का पत्थर हटाया और एक एक करके उस कब्र के अंदर घुस गए और थोड़ी देर बाद वो चारों उसके अंदर से बाहर निकले और कब्र को वापस बंद करके उसके ऊपर सूखी झाड़ियां रखी और ट्रक में बैठकर वहां से चले गए। वो ट्रक जब उस कब्रिस्तान से बहुत दूर चला गया तब रमन ने कालू से कहा, चल कालू, चलकर देखते हैं। और फिर रमन और कालू दोनों कब्रिस्तान में घुसे। वहां हर कब्र के ऊपर घनी सूखी झाड़ियां थी। रमन को वो कब्र ढूंढना मुश्किल हो रहा था जिसका ढक्कन खोलकर वो चारों फौजी उसके अंदर घुसे थे।
फिर रमन ने एक एक करके सभी कब्रों को गौर से देखा तो उसने गौर किया कि वहां की सभी छोटी कब्रों के ऊपर धूल मिट्टी जमी हुई थी, मगर बड़ी कब्रों के ऊपर की मिट्टी हटी हुई थी, मानो जैसे उन कब्रों के ऊपर के पत्थर को बार बार हटाया गया हो। रमन ने एक बड़ी कब्र के ऊपर के पत्थर को खिसकाने की कोशिश की, मगर वो पत्थर इतना भारी था कि उसे हटाना रमन के बस की बात नहीं थी। रमन ने बहुत कोशिश की, मगर वो कब्र के ऊपर के पत्थर को हटा नहीं सका। तभी रमन को किसी के कदमों की आवाज आई। रमन एक बड़ी कब्र के पीछे जाकर छुप गया। तभी उसने जो देखा वो देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। वहां पर एक औरत आई जिसका सिर फटा हुआ था और उसके कपड़े खून से लथपथ थे। उस औरत ने धीमे धीमे किसी आत्मा की तरह चलते हुए उस जंगल के आसपास एक चक्कर लगाया और फिर वो वापस उस तरफ चली गई जहां से वो आई थी। उसके सिर से और कपड़ों से खून की बूंदें जंगल की घास में गिर रही थी और वो अपने पीछे खून के धब्बे छोड़े जा रही थी। तभी रमन को अपने आसपास एक अजीब सी बदबू आई, जैसे दिवाली के पटाखों से आती है, बिल्कुल वैसी ही। रमन ने गौर किया कि जिस कब्र के पास वो छुपा हुआ था वो बदबू उस कब्र के अंदर से आ रही थी। रमन ने पूरी ताकत से उस कब्र के ऊपर के पत्थर को खिसकाने की कोशिश की, मगर वो पत्थर हिला तक नहीं। तब रमन ने अपनी जेब से पांच का एक सिक्का निकाला और उस कब्र के ढक्कन की एक दरार से कब्र के अंदर डाला। वो सिक्का उस कब्र के अंदर गिरा और ऐसी आवाज आई मानो जैसे वो किसी लोहे के ट्रंक के ऊपर गिरा हो। वही ट्रंक जो उन फौजियों ने अपने हाथों से पकड़कर कब्र के अंदर रखा था। अब रमन इतना भी समझ गया था कि वो औरत जो अभी कुछ देर पहले खून से लथपथ होकर उस जंगल का चक्कर लगाकर गई है, वो भी कोई असली भूत नहीं थी। रमन कब्रिस्तान से बाहर निकला। उसने दूर उस औरत को जाते हुए देखा। इस बार वो किसी आम इंसान की तरह चल रही थी, ना कि किसी भूत की तरह। रमन समझ गया था कि उस जंगल में कोई तो गैर कानूनी काम चल रहा है। वो अपने कुत्ते के साथ वापस जंगल से निकलकर घर आ गया। घर पर उसकी नानी ने उससे पूछा,
तू कहाँ गया था रे रामू? और एक कुत्ता भी दिन भर गायब था, मुझे लगा इसको बाघ ले गया।
रमन ने कहा,
नहीं नानी, ये मेरे साथ था, हम दोनों घूमने गए थे।
नानी बोली,
अच्छा, कहीं भी जाना, लेकिन जंगल में मत जाना बेटा, वो जंगल अच्छा नहीं है।
रमन बोला, ठीक है नानी।
रमन अपनी नानी को सब कुछ बताना चाहता था कि उस जंगल में उसने क्या देखा, मगर वो बता नहीं सका। वो नहीं चाहता था कि वो बात एक मुंह से दूसरे मुंह, दूसरे से तीसरे तक फैल जाए। ऐसा करने से उस जंगल में गैरकानूनी काम करने वाले सतर्क हो जाते। रमन ने सोचा कि पुलिस या किसी दूसरे फौजी अफसर को उस घटना के बारे में बताए, मगर फिर उसने सोचा अगर पुलिस या दूसरे फौजी अफसर भी उनके साथ मिले होंगे तो भी वो लोग सतर्क हो जाएंगे और पकड़ में नहीं आएंगे। अब रमन के मन में सबसे बड़ा सवाल खड़ा उठा कि आखिर वो उस कब्रिस्तान में चल रहे गैर कानूनी काम की जानकारी किसी सही इंसान तक कैसे पहुंचाए। अचानक से रमन के मन में कोई बात आई। वो तुरंत खड़ा उठा और गांव से बाहर मेन रोड में एक दुकान में गया और दुकानदार से बोला, चाचा आज का अखबार देना। रमन ने अखबार लिया और बड़े ध्यान से पूरा अखबार छाना। फिर उसने दुकानदार से कुछ पुराने अखबार मांगे और दुकान के बाहर बेंच में बैठकर वो सभी अखबारों को अच्छे से देखने लगा। तभी उसकी नजर एक खास खबर पर पड़ी। वो खबर सेना से गायब हुए हथियारों के बारे में थी। कुछ हफ्ते पहले सेना के दो बड़े ट्रक जो हथियारों से लदे हुए थे अचानक गायब हो गए। न वो ट्रक मिले ना ही उनके अंदर के हथियार। देश में पड़ोसी मुल्क से युद्ध की आशंकाएं बढ़ती जा रही थी, जिसकी वजह से सेना के ट्रकों को हथियारों के साथ सरहद पर भेजा जा रहा था। उनमें से दो ट्रक लापता थे। रमन समझ गया था कि कब्रिस्तान की कब्रों में जो लोहे के बक्से रखे हुए थे ये वही हथियार हैं जो गायब हुए हैं। तभी रमन के दिमाग में एक आइडिया आया। वो तुरंत घर वापस आया और उसने अपनी नानी को सारी बात बताई और कहा कि वो घर के अंदर छुप जाए और जब तक वो उनसे बाहर आने को ना कहे वो बाहर ना निकले। उसकी नानी ने मामले की गंभीरता को समझा और वो गाय के गौशाला में गई और एक कोने में जाकर बैठ गई और बैठे बैठे ही वो सो गई। रमन गांव के बाहर एक पुलिस चौकी में गया और वहां खबर दी कि उसकी नानी को एक बाघ उठाकर जंगल में ले गया है। उसने ये झूठ इसलिए बोला ताकि वो पुलिस को उस जंगल में कब्रिस्तान तक ले जा सके जहां सारे हथियार छुपाए हुए थे। अगर वो पुलिस को सच बता देता और पुलिस का कोई आदमी उन हथियार चोरों से मिला होता तो वो उन्हें आगाह करके पहले ही सतर्क कर देता। रमन की नानी को बाघ ले गया है ये बात पूरे गांव में आग की तरह फैल गई और गांव के सभी आदमी लाठी डंडे लेकर पुलिस वालों के साथ जंगल में घुसे। सबको बाघ का डर तो था ही, साथ ही उस जंगल में रहने वाली चुड़ैल का भी उन्हें भय था। जंगल में कहीं कहीं पर लाल रंग का नकली खून गिरा हुआ था। ये वही नकली लाल रंग था जिसे वो औरत अपने सिर और कपड़ों में डालकर जंगल में भूत बनकर घूम रही थी। रमन बोला, सर ये देखिए खून, ये खून के धब्बे उस कब्रिस्तान तक जा रहे हैं। सभी लोग झुंड में कब्रिस्तान के अंदर घुसे। तब रमन ने सबसे कहा,
मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूं। मेरी नानी सही सलामत है, उन्हें कोई बाघ उठाकर नहीं ले गया। जो खून आपने जंगल की घास में देखा वो नकली खून था, सिर्फ एक लाल रंग जिसे एक औरत अपने शरीर में डालकर इस जंगल में घूमती थी ताकि सबको लगे कि इस जंगल में भूत है और कोई भी यहां ना आए।
सभी लोग आश्चर्य से रमन की बात सुन रहे थे। एक पुलिस वाला बोला, तो बेटा तुमने हमसे झूठ क्यों बोला कि तुम्हारी नानी को बाघ ले गया है? रमन बोला, बताता हूं सर, दरअसल आप जिस कब्रिस्तान में खड़े हैं उसकी कब्रों के अंदर वो सारे हथियार हैं जो कुछ हफ्तों पहले सेना की ट्रकों से लूटे गए थे। ये बात सुनकर सभी के मुंह खुले के खुले रह गए। सभी ने तुरंत कब्रों के ऊपर के पत्थरों को हटाकर देखा। सच में उन कब्रों के अंदर गहरे गहरे तहखाने थे और उनमें हथियारों से भरे हुए सेना के बक्से। पुलिस ने सभी हथियारों को कब्जे में लिया और रमन की पीठ को थपथपाकर उसे शाबाशी दी और पूछा, पर बेटा ये तुम हमें पहले भी तो बता सकते थे, तुमने नानी वाला झूठ क्यों बोला? रमन बोला, सर जिन लोगों को मैंने इन हथियारों को इन कब्रों में छुपाते हुए देखा था वो लोग मिलिट्री के यूनिफॉर्म में थे। मुझे डर था कि कहीं अगर आप में से कोई उनके साथ मिला होता और उन्हें खबर दे देता तो शायद वो लोग हमारे यहाँ पहुंचने से पहले ही सारे हथियारों को यहाँ से हटा देते।
पुलिस वाले ने कहा, शाबाश बेटा, तुमने बहुत बहादुरी का काम किया है। हम जल्द ही दोषियों को पकड़कर सजा दिलवाएंगे। रमन बोला, सर आपको उन दोषियों तक पहुंचना है तो सबसे पहले आप उस औरत को पकड़िए जो यहां पर भूत बनकर घूमती थी। वो औरत आपको उस गांव में मिलेगी। मेरा काम यहां पर खत्म होता है सर। गांव के सभी लोगों ने रमन को शाबाशी दी और उसे कंधे में उठाकर गांव तक लेकर आए। रमन के घर पर पहुंचकर सभी ने रमन की नानी को आवाज दी। रमन की नानी गौशाला से बाहर निकली। गांव के मुखिया ने उसकी नानी को बधाई देते हुए कहा, बधाई हो अम्मा, तुम्हारे रामू ने बड़ा बहादुरी का काम किया है, गांव का नाम रोशन कर दिया है इसने। रमन की नानी ने रमन को गले लगाकर उसके माथे को चूमा। कुछ दिन बाद रमन अपने गांव से वापस अपने शहर आ गया और उसके कुछ दिन बाद उसकी नानी के गांव में एक और खबर आग की तरह फैल गई और वो खबर थी कि 26 जनवरी वाले दिन रमन को भारतीय सरकार द्वारा बहादुरी पुरस्कार दिया जाएगा। और ये था जासूस रमन का पहला ऑफिशियल जासूसी केस। अगर आपको जासूस रमन की ये कहानी अच्छी लगी तो उसे लाइक करें। मेरे चैनल में इस तरह की कई और दिलचस्प कहानियां हैं, उन्हें भी ज़रूर सुनें। आने वाली कई और दिलचस्प कहानियों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चैनल से जुड़े रहें। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद।